राजनीति से जुड़ी हर खबर चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले पाने के लिए।
भारत के हाथों विश्व कप के मैच में पाकिस्तान की शर्मनाक हार के लिए स्थानीय मीडिया ने खिलाड़ियों के बीच आपसी मतभेदों और कप्तान सरफराज अहमद से नाखुशी को जिम्मेदार ठहराया है। पाकिस्तानी क्रिकेट जगत के लिए भारत से कहीं भी मिलने वाली हार को पचाना मुश्किल होता है। मैनचेस्टर में कल मिली हार के बाद मीडिया अब हार के कारणों की पड़ताल में जुट गया है। समा न्यूज चैनल ने कहा कि आउट होने के बाद सरफराज ने कथित तौर पर आपा खो दिया और इमाद वसीम तथा इमाम उल हक समेत खिलाड़ियों पर उनके खिलाफ गुटबाजी करने का आरोप लगाया। दुनिया समाचार चैनल ने कहा कि टीम में दो गुट हैं, जिसमें एक मोहम्मद आमिर का और दूसरा इमाद का है। भारत से मिली हार के बाद एक मशहूर अभिनेता और क्रिकेट प्रेमी ने सोशल मीडिया पर मौखिक संदेश जारी करके शोएब मलिक, इमाम और बाबर आजम पर सरफराज के खिलाफ गुट खड़ा करने का आरोप लगाया। पी टी आई ने जब दो खिलाड़ियों से संपर्क किया तो उन्होंने गुटबाजी से इनकार किया, लेकिन कहा कि सरफराज काफी नाराज होकर ड्रेसिंग रूम में आए थे और अपना गुस्सा कुछ खिलाड़ियों पर निकाला। एक खिलाड़ी ने कहा, लेकिन वह हताशा की वजह से था, उन्होंने किसी पर आरोप नहीं लगाया या गुटबाजी की बात नहीं की। उन्होंने ये जरूर कहा कि खिलाड़ियों को बेहतर प्रदर्शन करना चाहिए। पूर्व कप्तान मोइन खान ने कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का फर्ज है कि वह अपने प्रबंधन का साथ दे। उन्होंने कहा, बड़े मैच हारने पर ड्रेसिंग रूम में मतभेदों की बात हमेशा होती है। ऑस्ट्रेलिया और भारत के खिलाफ गलतियां हुई, लेकिन वह सरफराज के साथ है। वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस से जुड़ी ऐसी इंटरेस्टिंग न्यूज पाने के लिए जुड़ी रहिए हमारे साथ। और अगर आपको ये न्यूज पसंद आई तो लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं।